Hello everyone, welcome to WsCube Tech, myself Deepraj और हम लोग पढ़ रहे हैं C Programming. फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि हमारे पास में जो सी में फंक्शंस होते हैं, जो हम लोग बनाते हैं, जिसको यूजर डिफाइंड फंक्शन कहा जाता है, उसकी पोजीशनिंग कहाँ कहाँ रख सकते हैं, मतलब मैं कहाँ कहाँ पर जाकर अपने फंक्शंस को बना सकता हूँ। ये बड़ा काम का है जब आप लोग किसी कंपनी में वर्क कर रहे हैं या जब आप अपना प्रोजेक्ट बना रहे हैं कॉलेज या स्कूल लेवल का, उसमें ये आपकी बहुत हेल्प करने वाला है ये टॉपिक। तो ये हम लोग थ्योरी में तो कर चुके हैं अच्छे से कि हमारे पास में जो फंक्शंस है वो कहाँ कहाँ रख सकते हैं। आज उसी का हम लोग practical देखने वाले हैं इस क्वेश्चन में या इस, इस वीडियो के अंदर कि किस तरह से हमारे पास में जो हो गए फंक्शंस वो कहाँ कहाँ रख रहे हैं, उनके साथ में क्या क्या ट्रीटमेंट करना पड़ रहा है। ठीक है, चलिए शुरुआत करते हैं इस वीडियो की। और ये हमने खोल लेते हैं हमारी आईडी। तो फ्रेंड्स, हम लोग अपनी आईडी पर आ चुके हैं और यहाँ हमने एक छोटा सा मेन का जो प्रोग्राम होता है वो हमने लिखा ही है। ये यूनिवर्सल प्रोग्राम है, ये तो आना ही आना है सी के प्रोग्राम के अंदर, मेन तो होगा ही होगा। अब मैं मान लीजिए मुझे कुछ प्रिंट करवाना है, तो चलिए मैं यहाँ पर एक छोटा सा अपना एक और फंक्शन बनाना चाहूँगा। तो मैंने कहा था कि हमारे पास में अगर कोई हम लोग फंक्शन बनाना चाहते हैं, ठीक है, तो फंक्शन हम लोग मेन के ऊपर बना सकते हैं। तो मैं यहाँ पर डेमोन्स्ट्रेशन के लिए एक डेमो नाम का फंक्शन बना रहा हूँ। तो फंक्शन बनाना बहुत ही आसान है दोस्तों। मैं आप कहो तो इसके लिए मैं सिंटेक्स भी दोबारा आपको यहाँ पर लिख देता हूँ। दोस्तों, किसी भी फंक्शन को बनाने के लिए सबसे पहले तो आपको उसका एक नेम लेना पड़ेगा, ठीक है, फिर आपको उसके आगे पैरेंथेसिस लेने होंगे, क्योंकि अगर पैरेंथेसिस नहीं लगाओगे तो वो नाम आपका वेरिएबल माना जाएगा। देन फंक्शन में सेट ऑफ लाइंस आती है, तो आपको कहीं ना कहीं दोस्तों, कहीं ना कहीं जाकर आपको इसके नीचे कर्ली ब्रेसेस बनाने होंगे। कर्ली ब्रेसेस एक्चुअली में स्टेटमेंट का बंडल अप करता है, आप समझ गए। यहाँ पर अगर दस पंद्रह लाइन आ रही है तो हमें ये बताने में हेल्प मिलती है इनकी हेल्प से कि कौन सी लाइन इस फंक्शन की है और कौन सी लाइन इस फंक्शन की नहीं है। ओके दोस्तों, और लास्ट में जो कंपल्सरी कंपोनेंट है हमारे पास में, एक और कंपोनेंट चाहिए होगा कि ये सब फंक्शन जब काम कर लेगा अपना, उसके बाद में क्या लौटाएगा, तो हमें इसका रिटर्न की हम लोग बात करेंगे कि किस तरह की वैल्यू रिटर्न करने वाला है। ठीक है, अब यहाँ पर एक चीज और आती है, पैरामीटर। क्या आती है दोस्तों? पैरामीटर। अब ये जो पैरामीटर है दोस्तों, ये एक ऑप्शनल है, आप चाहिए तो लिख सकते हैं और चाहे तो छोड़ सकते हैं। ठीक है, तो जब तक हम लोग इसके बारे में कुछ और नहीं पढ़ लेते हैं, कुछ और चीजें नहीं सीख लेते, तब तक हम लोग इसको खाली छोड़ के चलेंगे। ठीक है, तो मैं ये मेरा है सिंटैक्स कि मैं किस तरह से मैं फंक्शन बनाता हूँ। आप देखिएगा, मैंने बिल्कुल वैसे फंक्शन बनाया है जैसे कि मैंने नाम यहाँ पर जो चाहिए वो नाम मैंने यहाँ पर यूज किया डेमो। ठीक है, फिर मैंने रिटर्न कि ये क्या लौटाएगा, तो ये लिखना जरूरी है क्योंकि कंपलसरी पार्ट होता है। अगर आप लोग नहीं भी लिखते हो तो आपके बिहाफ पर कंपाइलर विल राइट. ओके, और जो कंपाइलर खुद लिखेगा, आपने नहीं लिखा यहाँ पर, जैसे आपने यहाँ पर वॉइड नहीं लिखा तो ये एरर तो नहीं है, लेकिन यह कंपलसरी कंपोनेंट है, यहाँ आना जरूरी होता है। तो अगर आपने नहीं लिखा तो कंपाइलर को मेहनत करके लिखना पड़ेगा और कंपाइलर हमेशा लिखेगा I N T.
अब आप पूछोगे तो कंपाइलर I N T क्यों लिखेगा, तो उसकी चर्चा हम लोग बहुत जल्दी करने वाले हैं, तब तक आप लोग उसको वॉइड लेकर चले। नाउ तो हमने इसको वॉइड ले लिया है, फिर पैरेंथेसिस मैंने ले लिया है, स्कोप मैंने बना लिया, लेकिन मैंने पैरेंथेसिस या पैरा, पैरामीटर को छोड़ दिया है। यहाँ पर मैंने यहाँ पर किसी भी तरह का पैरामीटर यूज नहीं किया है, ये सोचकर कि यार मुझे अभी ये ऑप्शनल है और अभी इसके बारे में हमें कुछ ज़्यादा नहीं पता, तो हम लोग उसको छोड़ देते हैं। ठीक है, जब हम लोग इसके बारे में सीख लेंगे तब आप लोग इसको यूज करेंगे। तो आई होप आपको ये पूरा आर्किटेक्चर समझ में आया होगा कि हमने किस तरह से यहाँ पर फंक्शन को डिजाइन किया है डेमो को। आप चाहे हेलो को भी देखें तो वो भी इसी तरह से डिजाइन किया गया है। नाउ अब प्रोग्राम की शुरुआत होती है मेन से, ठीक है। अब शुरुआत मेन से होगा, खत्म मेन पे हो जाएगा। तो इस प्रोग्राम का अगर मैं आपसे आउटपुट पूछूं कि दोस्तों इसका आउटपुट क्या होगा, तो आपको सर इस प्रोग्राम में आउटपुट कुछ नहीं होगा, ठीक है। चलिए, और अभी हेलो फंक्शन भी नहीं चल रहा, अब चल रहा है कि नहीं चल रहा, तो इसके लिए हम लोग क्या करते हैं, यहाँ पर लिख देते हैं प्रिंट एफ। क्या लिख देते हैं दोस्तों, प्रिंट एफ, ताकि जब डेमो चले तो एटलीस्ट कुछ तो प्रिंट हो। तो मैंने लिखा this is demo function, this is demo function, okay, ताकि जब ये चलेगा डेमो फंक्शन तो पता रहेगा कि यार ये चलेगा तो ये लाइन प्रिंट होगी। और क्योंकि हम लोग प्रिंट एफ यूज कर रहे हैं तो हम लोग यहाँ पर यूज करेंगे hash include S T D I O dot H. ये वो हेडर फाइल है जिसमें प्रिंट एफ की पूरी इंफॉर्मेशन दे रखी है, ठीक है। तो प्रिंट एफ तो है प्री डिफाइंड फंक्शन और डेमो हमारा है यूजर डिफाइंड फंक्शन। तो चलिए अब प्रोग्राम की शुरुआत करते हैं, और फिर भी आउटपुट कुछ नहीं आएगा क्योंकि हम लोग शुरुआत मेन से करेंगे। प्रोग्राम यहाँ से रन होगा, फिर यहाँ जाएगा और प्रोग्राम हमारा फिनिश हो जाएगा। ये डेमो नाम का फंक्शन चलेगा नहीं। आप चाहिए तो उसको वेरीफाई कर सकते हैं। ओके, यहाँ पे सेमीकोलन हम लोग मिस आउट कर रहे हैं, ठीक है। अब चलाते हैं इसको। नाउ तो आप देख रहे हैं कि आउटपुट क्या है, कुछ भी नहीं आ रहा अभी। ना अब मैं क्या करता हूँ, अगर फंक्शन की बात होती है खास कि अगर आप सी में किसी भी फंक्शन को चलाना चाहते हैं तो उसको कॉल जरूर करना पड़ेगा दोस्तों। बिना कॉल किए हुए कोई भी फंक्शन नहीं चलता। इवन मेन भी एक फंक्शन है, उसको भी कॉल करना पड़ता है। लेकिन मजे की बात तो ये है कि मेन को हम लोग कॉल नहीं करते, मेन को जो कॉल करता है उसको हम लोग कहते हैं ऑपरेटिंग सिस्टम, जो कि हर सिस्टम में अवेलेबल है। तो ऑपरेटिंग सिस्टम जब भी प्रोग्राम रन होगा तो मेन को जरूर कॉल करेगा। ये नहीं करे ऐसा हमारे हाथ में अभी तक तो कोई ऑप्शन है नहीं, तो ये मेन को कॉल करेगा करेगा ना। अब हमारे हाथ में है कि बाकी जितने भी फंक्शन है जो मेन को छोड़ के हम लोग बात कर रहे हैं उनको कॉल होगा या नहीं होगा, ये हम लोग डिसाइड करते हैं प्रोग्राम के अंदर कॉलिंग लिखकर। तो मुझे अगर डेमो को चलाना है तो मुझे डेमो की कॉलिंग लिखनी पड़ेगी। तो मैं आपको साइड बाय साइड जो डिक्लेरेशन होता है या जो कॉलिंग का सिंटेक्स है, सॉरी कॉलिंग का जो सिंटेक्स है वो समझा देता हूँ। तो यहाँ पे मैं सिंटेक्स लिखूंगा कि कॉलिंग कैसे करते हैं। बहुत आसान है दोस्तों, कोई भी चीज़ की कॉलिंग करनी है तो आप जिस फंक्शन की कॉलिंग करनी है तो उसका आप नाम लिखेंगे और पैरेंथेसिस लगाएंगे और सेमीकोलन लगा देंगे और अंदर लिख देंगे पैरामीटर। ओके दोस्तों, ये पैरामीटर। अब अगर आपके फंक्शन में ही पैरामीटर नहीं है तो आपको भी ये पैरामीटर छोड़ना पड़ेगा। या तो आप ऐसा लिखिएगा या आप कुछ ऐसा लिखिएगा।
दोनों में से कोई एक चीज सही होने वाली है आपके इस फंक्शन के लिए। तो मैं ये वाला चूज करूंगा क्योंकि मेरे यहाँ पर ये जो हेलो फंक्शन है यानी डेमो फंक्शन है उसमें किसी तरह का पैरामीटर नहीं है। इसी वजह से जब मैं इसकी कॉलिंग करूंगा तो मुझे इसका पैरामीटर भी छोड़ना पड़ेगा। अगर मैं कुछ लिख देता हूं तो एरर होगी दोस्तों। तो चलिए अब ये तो हमें समझ में आ गया कि यार हमें यहाँ पर करना कैसे है। तो कॉलिंग कर लेते हैं फटाक से। कॉलिंग हम लोग करेंगे, यहाँ पर हमने लिखा फंक्शन का नाम डेमो और आगे इसके करने हैं। यहाँ पैरामीटर पास नहीं करेंगे क्योंकि हमें डेमो में नहीं है। चलिए इस प्रोग्राम को फटाक से हम लोग रन करके देख लेते हैं कि इसका किस तरह से आउटपुट आएगा। तो मैं इसको रन करता हूं दोस्तों, इसका आउटपुट आया दिस इज डेमो फंक्शन. आपको दिखाई दे रहा होगा दोस्तों, आपको तो मैं इसको आपके लिए हाईलाइट कर देता हूं। तो आप लोग यहां पर आपके अपने खुद के फंक्शन का आउटपुट जरूर देख रहे होंगे, ठीक है। तो यहाँ आपको आउटपुट मिल चुका है। तो ये फंक्शन रन कैसे हुआ है इसको भी हम लोग क्विकली एक बार रिव्यू कर देख लेते हैं कि ये किस तरह से रन हुआ है, ठीक है दोस्तों। चलिए मैं आपको बताता हूँ ये रन कैसे हुआ है। तो सबसे पहले जो शुरुआत होगी दोस्तों वो होगी हमारे मेन से। किससे होगी दोस्तों? मेन से। तो प्रोग्राम की शुरुआत यहाँ से होगी। यहाँ से हम लोग जाएंगे डेमो पर, यहाँ से हम लोग मूवमेंट लेगा, हमारा जो कंट्रोल है वो यहाँ आ जाएगा। इसके बाद में वो नीचे की तरफ बढ़ेगा। अब वो प्रिंटफ को कॉल करेगा और प्रिंटफ फंक्शन जो है वो इस फाइल में लिखा हुआ है। यहाँ से हमारा प्रिंटफ फंक्शन रन हो जाएगा और उसका काम क्या होता है, जो भी आपने यहाँ पर लिखा है वो प्रिंट कर देगा। प्रिंट होने के बाद हेलो खत्म हो चुका है यहाँ पर इस पॉइंट पर, ठीक है, यहाँ पर पॉइंट पर खत्म हो चुका है। तो जहां से कॉलिंग हुई है वहीं चला जाएगा वापस, ये इस वाले स्टेप पर आ जाएगा। इस, इस वाले स्टेप में और हमें कुछ नहीं करना है, ये आगे बढ़ेगा और हमारा प्रोग्राम इस वाले पॉइंट पर खत्म हो जाएगा। मतलब शुरुआत मेन से भी खत्म भी मेन पर हो गया और इस तरह से हमारे पास में ये आउटपुट आ गया। तो ये फंक्शन जो है वो मैंने मेन के ऊपर लिखा और मैंने इस तरह से कॉल किया। तो मेन समझने वाली बात यह है दोस्तों कि आपने जिसको फंक्शन को कॉल किया है, जिस फंक्शन के हम लोग बारे में समझ रहे हैं, पढ़ रहे हैं, वो है इसकी पोजिशनिंग। तो जो पोजिशनिंग है दोस्तों वो मैंने हेलो की या सॉरी डेमो की ऊपर रखी है। अब मैं इसको नीचे भी रख सकता हूँ, यहाँ से मैं इसको कट करूंगा और मैं इसको मेन के नीचे प्लेस कर रहा हूँ, ठीक है। अब इसको हम लोग चला के देखेंगे कि ये रन होता है कि नहीं होता है। इसको मैंने यहाँ से रन किया, ये दोबारा रन हुआ और आउटपुट हमें मिल चुका है, ठीक है। इसका मतलब ये है कि हमें पुरानी जो सी जो लोग पढ़ चुके हैं या जो लोग अभी पढ़ रहे होंगे तो वहां पर ये एक एरर होती है अगर आप टर्बो में वर्क कर रहे हैं तो। क्योंकि दोस्तों हम लोग वर्क कर रहे हैं कोड ब्लॉक में और हम लोग लेटेस्ट से लेटेस्ट सी का वर्जन यूज कर रहे हैं, तो हमारे पास में अब ये रूल आ चुका है कि कोई भी फंक्शन किसी भी फंक्शन के ऊपर या नीचे आ सकता है विदाउट डिक्लेरेशन, ओके। तो ये डिक्लेरेशन के बिना भी हम लोग किसी के ऊपर या नीचे लिख सकते हैं, ठीक है। यहाँ तक हमने कर लिया। अब तीसरी जो पोजीशन होती है वो होती है दोस्तों किसी भी मेन के अंदर, मतलब किसी फंक्शन के अंदर। तो मैं इस बार इसको अंदर ही प्रिंट कर देता हूँ और आपकी सहूलियत के लिए मैं थोड़ा सा इसको पुशअप कर देता हूँ अंदर की तरफ ताकि आपको अच्छे से दिखाई दे।
ठीक है दोस्तों, वापस वही। अब यहाँ पर जो सबसे कंफ्यूज होने वाली बात होती है वो मैं हम लोग डिस्कस कर लेते हैं। पहला ये कि सर जब शुरुआत मेन से होगी, मैं आपको ड्रॉ कर भी कर देता हूँ डायग्राम कि आप क्या समझ सकते हैं, या फिर कुछ स्टूडेंट, मैं आपकी जो जनरल स्टूडेंट समझते हैं वो भी बता देता हूँ कि जनरल स्टूडेंट को क्या इशू आता है इस तरह के प्रोग्राम में। तो फ्रेंड्स मैं ये मान के चलता हूँ कि आप जो ये प्रोग्राम बना रहे हैं ये टर्बो पे बना रहे हैं तो बिल्कुल एरर है, क्योंकि टर्बो में एक फंक्शन के अंदर दूसरा फंक्शन नहीं लिख सकते हम लोग। लेकिन अगर आप कोड ब्लॉक यूज़ कर रहे हैं तो दोस्तों मैं बार बार आपको याद दिलाता हूँ कि यहाँ पर जो प्रोग्रामिंग सिखाई जा रही है, जो कॉन्सेप्ट सिखाए जा रहे हैं, ये केवल कोड ब्लॉक के लिए या फिर कोई भी नए कंपाइलर के लिए आप सुटेबल है। आप पुराने कंपाइलर पर इस तरह की कोड को चला के देखेंगे तो एरर जरूर आने वाली है। चलिए दोस्तों अब मैं इसको समझाता हूँ कि प्रोग्राम रन कैसे होगा ये वाला। तो दोस्तों यहाँ पर जो कंफ्यूजन आती है वो आती है कि सर शुरुआत मेन से होगी प्रोग्राम की, है ना, यहाँ से, तो मैं इसको लाइन अप कर देता हूँ। यहाँ से प्रोग्राम की शुरुआत है, एस स्टार्टिंग पॉइंट है। फिर हम लोग नीचे की तरफ आएंगे, आएंगे ना नीचे की तरफ, तो ये चल जाना चाहिए ना, उसको कॉल करने की जरूरत नहीं होनी चाहिए। तो ये लाइन ऑफ वेस्टेज, ऐसा काफी स्टूडेंट सोचते हैं, ठीक है। उनको लगता है कि सर यहाँ पर तो ये जो है डेमो, वो जो है जब मेन ऊपर से नीचे की तरफ चलता है तो ये जब इसके बीच में आएगा तो ये चल जाएगा, है ना, और इसकी रिक्वायरमेंट नहीं है। तो मैं क्या करता हूँ, इसको एक हटा के देख लेता हूँ, देखता हूँ उसकी रिक्वायरमेंट हमें लग रही है या नहीं लग रही है। ठीक है, इसको मैंने हटाया, ओके। अब मैं इस प्रोग्राम को रन करता हूँ आपके सामने। इसको हमने किया यहाँ से रन, तो आउटपुट देखेंगे और आउटपुट में हमें कुछ दिखाई नहीं दे रहा दोस्तों। इसका मतलब आउटपुट में कुछ नहीं आया। इसका मतलब ये भी हुआ कि हमारे पास डेमो फंक्शन रन नहीं हुआ है। अभी रन क्यों नहीं होता है? क्योंकि हमने पहले भी कह चुके हैं कि कोई भी फंक्शन, चाहे वो कहीं पे भी हो, चाहे वो उसी फाइल के अंदर मेन के ऊपर हो या मेन के नीचे हो या मेन के अंदर हो, ठीक है, कोई भी फंक्शन को तभी रन किया जा सकता है जब उसका कॉलिंग हो, ठीक है। तो हमने कॉलिंग नहीं की तो ये रन नहीं होगा। तो यहाँ पर हम लोग कॉलिंग कर लेते हैं दोस्तों, और जैसे हम लोग कॉलिंग करेंगे, चलो यहाँ पर मैंने कॉलिंग लिख दी है नाउ, तो शुरुआत यहाँ से होगी मेन से। मैं आपको ड्रॉप कर देता हूँ उसको कि हम लोग क्या कहना चाह रहे हैं, ठीक है। मैं इसको एक बार इरेज भी कर देता हूँ पुराने वाले डायग्राम को। चलिए अब हम लोग वापस बात कर रहे हैं कि शुरुआत मेन से होगी। ये हमारा स्टार्टिंग पॉइंट है, इसको इस तरफ थोड़ा सा लिखता हूँ, ये हमारा स्टार्टिंग पॉइंट एस। फिर हम लोग सीधा के सीधा इस वाले स्टेप पर आएंगे दोस्तों, बाईपास कर देंगे। ये केवल फंक्शन की डेफिनेशन है, ये कॉल नहीं होगा तब तक इसको कॉल नहीं करेंगे। तो दोस्तों यहाँ से जब हम लोग हेलो पाएंगे तो यहाँ से कॉलिंग होगी शुरू। हम लोग जाएंगे डेमो फंक्शन पर, गए यहाँ से, फिर यहाँ से हम लोग नीचे की तरफ आएंगे, इसको पूरे फंक्शन को, प्रिंट फंक्शन को रन करेंगे, जो कि हमें आउटपुट पर दिस इज डेमो फंक्शन देके जाएगा। और जैसे ही ये हेलो सॉरी डेमो फंक्शन खत्म होगा, हम लोग दोबारा अपने इस वाले स्टेटमेंट पे आ जाएंगे यहाँ पर दोबारा। फिर इसके बाद में वापस नीचे की तरफ बढ़ेंगे और हमारा यहाँ पर रिटर्न जीरो पर प्रोग्राम खत्म हो जाएगा। तो आपने देखा कि इस तरह से हमारा इसका आउटपुट आएगा। एक बार मैं आपको वेरीफाई भी कर लेते हैं, हम लोग इसको रन करके देख लेते हैं कि वाकई में ऐसा हो रहा है कि नहीं हो रहा है। तो उसका भी हमने रन किया और आपको यहाँ पर आउटपुट मिल चुका है दोस्तों। इसका मतलब ये बिल्कुल सही है, कहीं कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। तो आप किसी भी फंक्शन को मेन के ऊपर या मेन के नीचे या मेन फंक्शन के अंदर रख सकते हैं, ठीक है। चलिए अब हम लोग बात करते हैं कि और हमारे पास में क्या क्या है। तो मैंने कहा था कि फंक्शन अभी तक तो हम लोग इसी फाइल में बना रहे थे और मेन के ऊपर नीचे ट्राई कर रहे थे। अब मैं उसको कहीं और दूसरी फाइल में बनाने की कोशिश करूंगा, ठीक है दोस्तों। तो फटाक से हम लोग एक फाइल बना भी लेते हैं यहाँ पर और उसको सीख भी लेते हैं, ठीक है। तो फाइल कैसे बनाते हैं दोस्तों, बहुत आसान है। हम लोग जाएंगे यहाँ पर अपने प्रोजेक्ट के ऊपर एस पर, ओके, या फिर आप इसको सोर्स पर क्लिक कीजिएगा, फाइल में जाकर न्यू फाइल कर दीजिएगा। फाइल में गए और हमने यहाँ पर एक एम्प्टी फाइल ले लेनी है। कौन सी फाइल ले लेनी है? एम्प्टी फाइल ले लेनी है, ठीक है। ना इस फाइल को हम लोग सेव करने के लिए हमसे बोल रहे हैं, तो हम लोग उसको सेव करते हैं। और सेव हमने किया, सपोज करो इसको हमने रखा डेमो फाइल नाम से, इसको सेव किया, डॉट डॉट एच से सेव किया दोस्तों। किससे सेव किया? डॉट एच से, ठीक है। तो दोस्तों जैसे आप किसी भी फाइल को डॉट एच से सेव करते हैं तो आप यहाँ पर नोटिस कीजिएगा कि आपके जो कंपाइलर, जो आपका जो प्रोजेक्ट है उसमें चेंजेस आ जाएंगे। कैसे? उससे पहले आपके पास में यहाँ पर ये जो दो कोड थे दोस्तों, एक तो था सोर्स कोड, यहाँ पर आपकी वो सारी फाइल होंगी जिसमें सी है, जिसमें आपको कोड खोल के दिखा देता हूँ, यहाँ आप लोग देख सकते हैं। नाउ आप जितनी भी सी की फाइलें बनाएंगे, ओके, वो सब की सब फाइलें आपकी सोर्स नाम के फोल्डर में पुटअप कर देगा हमारी कोड ब्लॉक की आईडी। और आप जितनी भी फाइलें डॉट एस से बनाने वाले हैं उनको वो हेडर्स नाम के एक फोल्डर में पुटअप करेगा। तो जो हमने फाइल बनाई थी डेमो फाइल डॉट एच, वो उसने खुद ब खुद खुद ब खुद, हमने कुछ नहीं किया, हमने सिर्फ फाइल को सेव किया था एक नाम के साथ में जिसके पीछे हमने डॉट एच लगाया था, तो उसने खुद ब खुद एक हेडर नाम का फोल्डर बना दिया है और उसमें इस फाइल को पुटअप कर दिया, ठीक है, कोई इश्यू नहीं है। अब हेडर फाइल वो फाइल होती है जिसमें हम लोग फंक्शंस लिख सकते हैं, ठीक है। तो मैं यहाँ पर वो फंक्शन लिख रहा हूँ जिसकी हम लोग बात कर रहे हैं, डेमो फंक्शन की। तो देखते हैं कि वो फंक्शन हम लोग किस तरह से लिखते हैं। बहुत आसान है, बिल्कुल फंक्शन लिखने का तरीका वही रहेगा जैसा हमेशा हम लोग लिखते हैं, तरीके में कोई चेंज नहीं, सिर्फ मैंने इसकी पोजीशन चेंज की दोस्तों। और क्योंकि मैं यहाँ पर प्रिंट ऑफ काम में ले रहा हूँ तो हम लोग यहाँ लिख देते हैं this is a demo function, okay. Now दोस्तों अब बात हो रही है कि जो डेमो फंक्शन है ये कॉल कर रहा है हमारे प्रिंटफ को, तो यहाँ पर हम लोग उस फाइल को ऐड कर लेते हैं, हेडर फाइल को, जिसमें प्रिंटफ लिखा हुआ है, ठीक है। तो प्रिंटफ लिखा हुआ है S T I dot H में, और S T I dot H जो फाइल है प्रिंटफ की जो डेफिनेशन है, ये तो कॉलिंग हो गई प्रिंटफ की, तो डेफिनेशन है वो एक फाइल में पड़ी हुई जिसको S T D I dot H कहते हैं। अब हम लोग अपने प्रोग्राम में आते हैं, ठीक है दोस्तों, और यहाँ से हम लोग इस डेमो को हटा देते हैं, ठीक है दोस्तों। नाउ इसमें हम लोग थोड़ा से चेंजेस कर देंगे, तो वापस देख लेते हैं। ये हमारी डेमो डॉट एच फाइल थी, इसमें हमने एक फंक्शन बनाया जिसके अंदर हमने प्रिंटफ फंक्शन को कॉल किया, और जो जिसको कॉल कर रहे हैं वो फंक्शन जो है वो इस फाइल में रखा हुआ है, और इस फाइल का नाम क्या है, डॉट एच। तो इसको हमने इस तरह से ऐड करेंगे हैश इंक्लूड लगा कर।
तो सिमिलरली अभी हमने एक फाइल बनाई जिसका नाम हमने कहा था डेमो फाइल डॉट एच, ये वो फाइल है ना, हाँ, इस फाइल के अंदर पड़ा हुआ डेमो। तो मैं यहाँ पर दोस्तों अपने मेन प्रोग्राम में आ जाऊंगा और यहाँ पर मैं डेमो को कॉल करूंगा, ठीक है। और मैं जैसे इसको रन करूंगा तो यहाँ पर एक एरर आ जाएगी, वो कहेगा कि वो डेमो को आइडेंटिफाई नहीं कर पा रहा है, डेमो को आइडेंटिफाई नहीं कर पा रहा है, ठीक है। एक एरर है, आपको ये जो रेड मार्क शो कर रहा है वो एक एरर का मार्क है। तो दोस्तों जिसकी हम लोग कॉलिंग कर रहे हैं वो फंक्शन यहाँ पर अवेलेबल होना चाहिए, और क्योंकि हो नहीं रहा है तो हम लोग कहेंगे ये फंक्शन किस फाइल में अवेलेबल है, तो आप कहेंगे सर ये फाइल जो फंक्शन है वो डेमो फाइल डॉट सी नहीं, डेमो फाइल डॉट एच में सेव्ड है। तो डॉट एच की फाइल को हम लोग अपने प्रोग्राम में कैसे जोड़ते हैं, उसके लिए हमें लिखना पड़ेगा हैश इंक्लूड, ठीक है दोस्तों, और यहाँ हमें लिखेंगे उस फाइल का नाम, जैसे हम लोग एस टी डी लिखते हैं वैसे हम लोग लिखते हैं। तो मैंने यहाँ फाइल का नाम लिखा डेमो फाइल डॉट एच, ठीक है। अब इसको चलाते हैं, लेकिन चलाने से पहले मैं आपको बता देता हूँ कि एक छोटी सी एरर आने वाली है, तो उस एरर को पहले देखेंगे कि एरर क्या है, उसके बाद में इसका हम लोग करेक्शन करेंगे। तो पहले इसको हम लोग चला के देखते हैं। और हमने कहा था कि जैसा हम लोग आज तक करते हैं कि हेडर फाइल जब भी हमें कोई भी मिलती है, ठीक है, तो उसको हम लोग इसी तरीके से जोड़ते हैं। जैसे मैं इस प्रोग्राम को चलाऊंगा तो यहाँ पर उसने देखिएगा आप ये एरर अभी भी दे रहा है। ये कह रहा है कि आपने यहाँ पर जो फाइल बनाई है, मैं आपको दिखा भी देता हूँ उसका लॉग आउट, तो उसका लॉग देख लेते हैं कि इसमें किस तरह की एरर के बारे में जिक्र किया जा रहा है। तो अगर दोस्तों आपका लॉग नहीं ओपन हो रहा है, सॉरी ये थोड़ा सा मैं यहाँ से ओपन कर देता हूँ एफ टू से, ये हमारा लॉग ये नीचे चला गया है, थोड़ा सा मैं इसको वाइट कर लेता हूँ, ठीक है दोस्तों, और इसको थोड़ा सा हम लोग ऊपर लेके जाते हैं और यहाँ पर देख लेते हैं कि किस तरह की हमें एरर की बात की जा रही है। तो आप देखेंगे कि ये कह रहा है fatal error demo file dot H no file या नो सच फाइल और डायरेक्टरी इज अवेलेबल। तो यहाँ पे एक एरर आ रही है कि वो कह रहा है कि उस फाइल को ढूंढ नहीं पा रहा है। तो वो मैंने आपको पहले कहा था कि यहाँ पे एक एरर अवेलेबल है हमारे पास में, यहाँ एक एरर है। तो आपको यहाँ पे ये डाउट हो रहा है कि सर हम जब S T I dot H को जोड़ते हैं तो बिल्कुल ऐसे जोड़ते हैं, वो तो जुड़ जाती है, बट जब मैंने अपनी हेडर फाइल जोड़ी तो वो क्यों नहीं जुड़ी? तो दोस्तों एस टी डी आई जो S T D I O dot जो एच है वो एक प्री डिफाइंड हेडर फाइल है, मतलब वो आपने नहीं बनाई, वो आपको ऑलरेडी मिली है, वो कहीं और रखी हुई है। और जो हमने फाइल बनाई है, जो हमारे प्रोजेक्ट में यूज आ रही है, वो फाइल कहीं और पड़ी हुई है, उसकी लोकेशन चेंज हो चुकी है, ठीक है। तो यूजर जो डिफाइंड फाइल होती है, यूजर डिफाइंड जो हेडर फाइल होती है, वो हम लोग बनाते हैं, उसकी पोजीशन हम लोग कहीं भी रख सकते हैं। तो इसकी पोजीशन जो है हेडर फाइल की वो हमारे फोल्डर में है। आप देखो हमारे प्रोजेक्ट जो है यहाँ पर देख रहे हो आप हेडर है, हेडर के अंदर डेमो एच डॉट फाइल रखी हुई है, ओके। तो ये इसी वजह से जोड़ नहीं पा रहा है क्योंकि ये जो एंगुलर ब्रैकेट होता है, ठीक है दोस्तों मैं आपको थोड़ा सा लिख भी देता हूँ, ये जो एंगुलर ब्रैकेट होते हैं इंक्लूड के साथ वाले, ये वाले, ये वाले, ये केवल इंक्लूड नाम के फोल्डर को सर्च करते हैं। अभी इंक्लूड नाम का फोल्डर जो है वो हमारे आईडी के साथ में ऑलरेडी आता है और इसमें क्या होती है, इसमें सारी की सारी pre defined header files, pre defined pre defined header files जैसे कि S T D I dot H, हाँ con I dot H, standard library, ठीक है, मैथ, बहुत सी हेडर फाइल्स हमारे पास में बन बनाई मिलती है, वो सब इंक्लूड फोल्डर में। लेकिन यहाँ पे ये इशू आता है कि दोस्तों जो हमने बनाया है, जो हमारी हेडर फाइल बनाई है, वो इस इस फोल्डर में नहीं है, इंक्लूड फोल्डर में नहीं है। तो ये जो है वो केवल इंक्लूड फोल्डर को ही सर्च करता है, उसमें ही फाइल ढूंढ रहा है, क्योंकि वो हमारी जो हमने नई फाइल बनाई है वो तो हमारे प्रोजेक्ट में गई है। आप देखेंगे यहाँ पर ये फाइल वहां पर यहाँ पड़ी है एस नाम के प्रोजेक्ट में। तो ये जो ब्रैकेट है ये इंक्लूड फोल्डर को ढूंढ रहा है और वहां पर इसको फाइल को मिल नहीं रहा है, इसलिए उसने एरर दे दी है। तो करे क्या, यहाँ पर एक ऑप्शन दे रखा है हम लोगों को कि अगर जब कभी भी ऐसी सिचुएशन आती है, specially user defined header file में जरूर सिचुएशन आएगी, उस केस में आप एंगुलर ब्रैकेट की जगह डबल कोट्स लगा देंगे। क्या लगा देंगे? डबल कोट्स। तो ये जो डबल कोट्स है ये बहुत ही स्ट्रॉन्ग सर्च करता है। मीन्स ये जो डबल कोट्स है ये वाला, यहाँ पर जो यूज किया मैंने ये वाला, ये जो है ये सबसे पहले करंट डायरेक्टरी को ढूंढता है। करंट डायरेक्टरी मतलब जहां हम लोग वर्क कर रहे हैं उस डायरेक्टरी में जाकर चेक करेगा, उस फोल्डर को जाकर चेक करेगा, करंट फोल्डर को, कि वहां पर इस नाम की कोई फाइल है या नहीं। देन वो अदर फोल्डर को जाकर सर्च करता है। इसका मतलब है कि डबल कोट्स लगाऊंगा तो ये फाइल मिल ही जाएगी उसको, क्योंकि डबल कोट्स ऑलमोस्ट सारे जो फोल्डर होंगे उनमें चेकआउट करके आएगा। तो अब इसको एक रन करके देखते हैं कि यहाँ पर कोई इश्यू तो नहीं है, और ठीक है मेरे हिसाब से कोई इश्यू नहीं है। अब इसको रन करके इसका आउटपुट देख लेते हैं फटाफट। तो प्रोग्राम रन हो चुका है और दोस्तों आपके सामने आउटपुट स्क्रीन खुल चुकी है जिसमें लिखा हुआ है दिस इज डेमो फंक्शन. ये बिल्कुल करेक्ट है। तो इसका मतलब ये है कि आपने जब देखा है कि हेडर फाइल जब हम लोग बनाते हैं तो हम लोग डबल कोट्स का यूज करते हैं हैश इंक्लूड के साथ में, और अगर हमारी फाइल इंक्लूड फोल्डर में है तो उसके लिए हम लोग एंगुलर ब्रैकेट का यूज करते हैं। बट दोस्तों मैंने आपको बताया कि डबल कोट्स वाला है वो हमारे करंट फोल्डर को सर्च करता है, देन अदर फोल्डर को भी सर्च करता है। अगर मैं यहाँ पर आपसे बोलूँ कि अगर मैं यहाँ पर ये जो फाइल है अगर इसके ऊपर भी मैं लगा देता हूँ डबल कोट्स, तो फ्रेंड्स यहाँ पर क्या होगा, डबल कोट्स सारे फोल्डर चेक करता है ऑलमोस्ट, है ना। तो ये इंक्लूड फोल्डर को भी फाइल में अगर पड़ी है वहां पर तो उसको भी ले आएगा। इसका मतलब है हमारे प्रोग्राम में अभी भी कोई गड़बड़ी नहीं होगी। इसको एक बार रन करके आउटपुट देख लेते हैं। आउटपुट अभी भी आ रहा है। कहने का मतलब है कि डबल कोट्स इज बेटर, एक अच्छा सर्च है, है ना, बहुत ज्यादा अच्छे से सर्च करता है, हर फोल्डर में चेक करता है। तो आप सोच रहे होंगे कि डबल कोट्स तो ज़्यादा बेटर है, ये यूजर डिफाइंड फाइल को भी जोड़ लेता है, प्री डिफाइंड फाइल को भी इजीली जोड़ लेता है, कहीं दिक्कत नहीं है। तो फिर क्यों एक प्रोग्राम के अंदर हमेशा इसको एंगुलर ब्रैकेट के साथ में लिखा जाता है? तो फ्रेंड इसका आंसर मैं आपको बताता हूँ। ये जो एंगुलर ब्रैकेट वाले होते हैं ये केवल और केवल इंक्लूड फोल्डर को ढूंढते हैं और जहां आपकी फाइल जनरली होती है ना, प्री डिफाइंड फाइल तो यही है। तो ये जो इंक्लूड फोल्डर वाले हैं वो केवल एक ही फोल्डर को सर्च करते हैं, इसलिए उनको सर्च करने में टाइम कम लगता है। वहीं अगर मैं इसकी बात करूं डबल कोट्स की, तो डबल कोट्स ऑलमोस्ट सारे फोल्डर को चेक करता है।
ठीक है, तो उसको थोड़ा सा सर्चिंग वाला जो टाइम है वो कहीं ना कहीं बढ़ जाता है। तो अगर आप श्योर हो कि आपकी फाइल इंक्लूड फोल्डर में है तो आप लोग इसी को लगाएं, जैसे कि हमारी प्री डिफाइंड फाइल से सब इसी फोल्डर में होती है, इसलिए हम लोग प्री डिफाइंड के लिए हमेशा ये लगाते हैं। और अगर आपने खुद की हेडर फाइल बनाई है, वो जाहिर सी बात है इसमें नहीं होगी और इसके साथ वर्क भी नहीं करेगा, तो आपको यही लगाना पड़ेगा। तो आई होप आपको समझ में आया होगा कि हमने किस तरह से हेडर फाइल को बनाया और उसको जोड़ा हमारे प्रोग्राम के साथ में। ठीक है, चलिए अब हम लोग बात कर लेते हैं दोस्तों क्विकली कि एक और पोजीशन होती है जहां हमारा फंक्शन रखा जाता है। चलिए उसके बारे में देख लेते हैं। इससे पहले मैं ये सारा क्लीन कर देता हूँ। नाउ अब हम लोग क्या करते हैं, इस हेडर फाइल को हटा देते हैं, यहाँ से इस हेडर फाइल को डिलीट कर देते हैं। ठीक है, हमें इसमें नहीं करनी, या फिर हम लोग करते हैं एक नई फाइल बना लेते हैं ना। और मैं मेन के अंदर मेन के अंदर जाकर मैं एक फंक्शन को कॉल करता हूँ, इसको मैंने नाम दिया डेमो टेस्ट। ओके दोस्तों, अब इस प्रोग्राम को चलाऊंगा तो ये कहेगा कि डेमो टेस्ट नाम का कोई फंक्शन नहीं है। तो अब हमें डेमो टेस्ट बनाना है और मैं चाहता हूं कि डेमो टेस्ट जो बने वो इस फाइल में ना बने। तो उसका एक तरीका हो सकता है कि मैं इसको हेडर फाइल में बना लूँ, ये तो हमें आ गया। इसका एक और तरीका मैं आपको बताता हूँ कि मैंने क्या किया, हम लोग गए यहाँ पर न्यू किया और हमने यहाँ पर एक एम्प्टी फाइल को चूज करेंगे। किसको चूज करेंगे दोस्तों? एम्प्टी फाइल को। ठीक है, नाउ यहाँ पर हम लोग इसको सेव करेंगे। जैसे मैंने इसको नाम किया सेकंड डॉट सी से, मैं इस बार सेव कर रहा हूँ सेकंड डॉट सी। ठीक है, तो और इसको मैं जाकर यहाँ पर मैं अपना फंक्शन लिखूंगा वॉइड डेमो अंडरस्कोर टेस्ट। ठीक है, और इसको हम लोग फटाक से एक प्रिंटफ भी लिख लेते हैं ताकि जब ये चले तो हमें कंफर्म हो जाए कि ये किसी तरह का वैल्यू दे रहा है। तो लिखूंगा this is demo test function. I hope आपको समझ में आया होगा कि मैं यहाँ पर क्या लिख रहा हूँ। अगर डेमो फंक्शन चलेगा तो वो लिखेगा डेमो फंक्शन, और ये अगर डेमो टेस्ट चलेगा तो ये खुद ब खुद लिख देगा डेमो टेस्ट। ठीक है दोस्तों, यहाँ पर हम लोग आते हैं और हमने क्योंकि प्रिंटफ को यहाँ पर यूज किया है तो हमने क्या लिखेंगे S T D I O dot H. Okay, यहाँ पर हमारी फाइल हो गई सेव्ड। अब हम लोग आते हैं अपने मेन प्रोग्राम के अंदर और इस फाइल को ऐड करते हैं। ठीक है, तो पहले तो मैं इसको ऐड करना चाहूंगा एज ए हेडर फाइल, जो कि एक एरर है, क्योंकि दोस्तों आप इस आपने इस फाइल का नाम रखा है सेकंड, क्या नाम रखा है? सेकंड डॉट सी। तो जो भी डॉट सी फाइल है उसको हम लोग हैश इंक्लूड के साथ में नहीं इंक्लूड कर सकते हैं। तो मैं इसको चला के देखूंगा तो यहाँ पर वो एरर दे देगा। ठीक है, नाउ तो हम लोग क्या कर रहे हैं, हमने क्या करना है, तो अगर हम लोग डेमो टेस्ट को यूज करना चाहते हैं तो इस फाइल को यहाँ से हटाएंगे। ठीक है, अब आपको अगर इस फाइल का सेकंड फाइल का डेमो टेस्ट ये फंक्शन अगर आपको यूज करना चाहते हैं वो भी किसी दूसरी फाइल जैसे कि मेन डॉट सी में, तो आप बस इसको सिंपल कॉल कीजिएगा। ठीक है, सिंपल कॉल किया, देखते हैं ये चलेगा कि नहीं चलेगा।
और दोस्तों ये चल चुका है। इसका मतलब है अगर हमारा जो फंक्शन है किसी और सी की फाइल में रखा हुआ है तो हमें उस सी की फाइल से किसी फंक्शन को यहाँ अपने मेन फाइल में लाने के लिए कोई एडिशनल कोड नहीं लिखा जाता, ये सिंपली आ जाता है और ये काम हमारे लिए कोड ब्लॉक अच्छे से कर लेता है। इसी वजह से ये मेरा one of the favourite ID बन जाता है और आपका भी बन जाएगा दोस्तों अगर आप इसमें वर्क करना शुरू कर दे तो। बहुत ही ईजी, बहुत ही अच्छा है, ठीक है। तो यहाँ हमने सारी प्रैक्टिस कर भी कर ली आज कि हमने जितने भी फंक्शंस लिखे थे जो हमने थ्योरी में पढ़े थे कि फंक्शन को कहाँ कहाँ पोजीशन कर सकते हैं, वो हमने सारा का सारा यहाँ पर डेमो ट्राई कर लिया। तो इस वीडियो में हम केवल अभी यही बात करेंगे, ठीक है। नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों हम बात करने वाले हैं कुछ नए मजेदार टॉपिक की। तब तक के लिए थैंक यू।